इस दुनिया में अमीर से लेकर गरीब तक सभी लोग एक ही परेशानी का सामना कर रहे हैं। जो मेहनत से कमाए हैं, क्या वो पैसे खर्च हो जाते हैं? क्या आपका व्यापार ठप हो जाता है? क्या सबकी जिंदगी में जो खुशी है वो आपकी जिंदगी में नहीं है? तो इस कार्यक्रम को देखते रहिए।
नजर सुरक्षा कवच। ओम तत्पुरुषाय विद्महि वक्रतुंडाय धीमहि धन्नो धंती प्रचोदया। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सविदुर्वरेण्यं भर्गो देव सधीमहि धियो यो न प्रचोदया। सभी दोस्तों को मेरा प्रणाम। आज हम विज्ञान की मदद से जो जिंदगी जी रहे हैं और आगे बढ़ा रहे हैं, सब एक परेशानी का सामना करते हैं। और वो क्या है? घर में बड़े बुजुर्ग हमेशा हमें कहते थे कि हमें पत्थर से चोट लग जाए मगर किसी की नजर ना लगे, है ना? अब आपको समझ में आ गया होगा कि मैं क्या बताने जा रहा हूं। बुरी नजर। तो ये बुरी नजर क्या है? ये तो कुछ नया नहीं। ये जो बुरी नजर है वो बड़े से बड़े आदमी को भी आसमान से धरती पर गिरा सकता है। जैसे कि अगर आप किसी से पूछ रहे हैं, अरे वाह भाई, तुम तो बहुत कमाल की जिंदगी जी रहे हो, ये भी एक बुरी नजर वाली बात ही हो गई।
इस बुरी नजर की वजह से अच्छा व्यापार अचानक ठप हो सकता है। अचानक ही आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ सकता है। जो भी काम आप करते हैं वो ठप हो जाता है और ऐसी कई सारी परेशानियां। और इन सभी का एक ही उपाय है, हमारा नजर सुरक्षा कवच।
ये बुरी नजर क्या आज आई है? नहीं, वर्षों से चली आ रही ये वो परेशानियां हैं जो हम बचपन से देखते आ रहे हैं। इसीलिए जब कोई राजा किसी युद्ध से वापस आते थे तब वो अपने वीरों की नजर उतारते थे। अब आपको अब समझ आ रहा होगा तो ये बुरी नजर क्या-क्या कर सकती है। ये बुरी नजर हमें बहुत सालों से डराती आ रही है। इस पुरानी परेशानी का एक नया उपाय है, ये नजर सुरक्षा कवच।
तो अब बुरी नजर से डरना क्या? इस नजर सुरक्षा कवच को आज ही ऑर्डर करें। आपकी दिक्कतों से अब आप बाहर निकलिए।
जैसे एक सांप का जहर उसके मुंह में होता है, ठीक उसी तरह इंसान की नजर में जहर होता है। सच कह रहा हूं ना? इसीलिए जिस पर भी हमारी नजर पड़ती है हम उसी को पाना चाहते हैं, और अगर जब वो किसी और के हाथ लगे तो हमें बहुत जलन होती है। तो किसी की बुरी नजर विष की तरह ही होती है। तो सिर्फ अनजान लोगों की ही नहीं, हमारे आसपास जो होते हैं उनकी भी बुरी नजर लगती है। हाँ, ये सच है, ऐसा हो सकता है। ऐसे ही बुरी नजर को दूर करने के लिए ही हमारे पास है हमारा नजर सुरक्षा कवच।
इस नजर सुरक्षा कवच की वजह से बहुत से परिवार आज बहुत खुश हैं। इन्हीं की तरह आपका व्यापार आगे बढ़ाने के लिए, कमाई ज्यादा करने के लिए और अपनी सेहत को अच्छा करने के लिए, बुरी नजर से बचने के लिए इस नजर सुरक्षा कवच को आज ही ऑर्डर करें। मेरा नाम मानिकम है। मैं सात सालों से ये मैकेनिक शॉप चला रहा हूँ। मेरे बहुत से रेगुलर कस्टमर्स भी हैं। कस्टमर्स यहाँ गाड़ी छोड़ जाते हैं क्योंकि उन्हें मेरा काम बहुत ही ज्यादा पसंद है, चाहे कितना भी लेट हो, क्योंकि उन्हें इतना पसंद है मेरा काम। पता नहीं अचानक क्या हो गया, बिजनेस बहुत डल हो गया, रेगुलर कस्टमर्स भी आने बंद हो गए और तबीयत भी खराब रहने लगी।
तबीयत इतनी खराब रहने लगी कि एक नट भी नहीं कसा जा रहा था। बहुत दिक्कत हुई, ऊपर से पैसे की तंगी भी, बहुत सारी दिक्कतें। किराया नहीं दे पा रहा था, घर पे पैसे नहीं दे पा रहा था, स्कूल फीस नहीं भर पा रहा था, बहुत परेशानी थी, समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। तभी मुझे मेरे एक दोस्त मिले और उनसे मैंने सारी बातें बताई। उन्होंने कहा, घबराओ मत, ये बुरी नज़र के कारण हो सकता है। उन्होंने कहा, एक नज़र सुरक्षा कवच लो। और उन्होंने जैसा कहा, मैंने वो नज़र सुरक्षा कवच लिया। उस नज़र सुरक्षा कवच में एक गरुड़ मुख की अंगूठी थी, एक नज़र सुरक्षा डॉलर भी था। उस अंगूठी को मैंने हाथ में पहना और डॉलर को भी पहन लिया। और ज़रूरी बात, उसमें घोड़े की नाल भी थी जो मैंने दुकान के बाहर लगा दी। उस नज़र सुरक्षा कवच की वजह से मेरे सारे रेगुलर कस्टमर्स वापस आ गए और मैं दिन रात काम करने लगा। मेरी सारी बीमारियां दूर हो गईं और मुझे पहले के जैसे ज्यादा कमाई होने लगी। मेरा बिजनेस तो बहुत ही अच्छा हो गया। ये सब नजर सुरक्षा कवच की वजह से हुआ। इतना शक्तिशाली ये कवच गणपति के यज्ञ से ही बना है। महाविष्णु के वाहन गरुड़ की शक्ति के साथ आता है ये कवच और आपको बचाता है बुरी नजर और बुरी शक्तियों से। आपकी जिंदगी में लाता है खुशी और सुख। इस कवच को पाने के लिए स्क्रीन पर आए नंबर पर कॉल करें।
आज लोग कड़ी मेहनत से बिजनेस, व्यापार, अपनी दुकान चलाते हैं और अपनी जिंदगी को खुशहाल बनाना चाहते हैं और उसके लिए कड़ी मेहनत भी करते हैं और कभी-कभी जो वो सोचते हैं उसे पाकर ही दम लेते हैं। पता नहीं क्यों, जिस तेजी से वो आसमान को छूते हैं उसी तेजी से वो नीचे गिर भी जाते हैं। इन सब का कारण क्या है? ये लोगों की बुरी नजर ही तो है। आप सोच रहे होंगे कि मैं बुरी नजर के बारे में इतना क्यों बोल रहा हूं। मैं भी रोज मंदिर जाता हूं, प्रार्थना करता हूं, लेकिन मुझसे आगे बढ़ा ही नहीं जाता है। तो इन सब का कारण क्या हो सकता है आपको लगता है? ये बुरी नजर ही तो है। भगवान को भी बुरी नजर लग सकती है। इसीलिए तो जब हम कोई विशेष कार्यक्रम आयोजन करते हैं तो मंदिर के बाहर टीका लगाकर नजर उतारते हैं। ये हम सबने देखा होगा। अगर भगवान को बुरी नजर लग सकती है तो हम तो साधारण इंसान हैं, हमें तो बुरी नजर लगेगी ही। मेरा नाम सुंदर पांड्यान है। एक प्राइवेट कंपनी में मैनेजर के पद पर काम कर रहा हूं। हमने बहुत मेहनत से आधे ग्राउंड में एक जमीन खरीदी है और उस जगह पर हमने बहुत ही सुंदर प्यारा घर बनाया है। और यही हम दोनों की इच्छा थी, क्योंकि घर ही तो सब कुछ होता है ना। थोड़े थोड़े पैसे जमा करके लोन की अर्जी देकर कंस्ट्रक्शन को शुरू कर दिया था। सब कुछ सही चल रहा था, बेसमेंट वगैरह सब कुछ काम हो गया था समझ लीजिए। जहां हम अपना घर बना रहे थे वहां एक आदमी ने आकर हमसे पूछा कि इतनी तेजी से सारा काम चल रहा है, और मैंने भी उसे ऐसे ही बता दिया, घर का काम खत्म करना है और बहुत जल्दी ही हम यहां गृह प्रवेश करेंगे। तारीख भी पक्की हो गई थी।
लेकिन मुझे यह समझ नहीं आया वो जिस ढंग से पूछ रहा था, ये तो बुरी नजर लगने वाली बात थी। जब से उसने ये सवाल पूछा था उसके एक आध दिन बाद से ही सारा काम रुक गया था। जब पता किया तो कॉरपोरेशन वालों ने बोला कि वाटर लाइन हमारे घर के सामने से जा रही है। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, किससे जाके बोलूं, किससे मैं मशवरा करूं और क्या करूं, मैं कुछ समझ नहीं पा रहा था। काम अच्छा भला चल रहा था, वो अचानक रुक गया और मेरा तो सीना फटने को हो रहा था और उसके ऊपर से हॉस्पिटल का खर्च, पता नहीं क्या करता मैं।
मेरे पति बहुत बीमार पड़ गए थे। हमारी फैमिली बहुत दुखी हो गई थी। पता नहीं क्या करते हम लोग। हमें समझ ही नहीं आया कि इनके साथ हो क्या रहा है। कुछ पता नहीं चल रहा था। पूरा परिवार एकदम टूट गया था।
जब हमें कोई दिक्कत हो तो हम क्या करते हैं? तो भगवान के पास ही हम प्रार्थना करते हैं। तो उसी तरह मैंने भी भगवान से प्रार्थना की और अपनी दिक्कतों को बताया। और उस जगह मुझे देखकर वहां के पुजारी बोले, घर बनाना आसान थोड़े ही है, बुरी नजर का असर है, उन्होंने ये कहा। मुझे तभी पता चला कि उस दिन जिस आदमी ने मुझसे सारे सवाल पूछे थे कि कैसे सब कुछ इतनी जल्दी हो रहा है, उन्हीं की बुरी नजर लग गई होगी, ऐसा ही मैंने सोचा। उसके बाद उस पुजारी ने मुझसे कहा कि सुनो, नजर सुरक्षा कवच तुम अपना लो, अगर तुम उसे खरीदोगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। उस पुजारी जी ने जब से ये बोला, हमने भी नजर सुरक्षा कवच को ऑर्डर किया। उसमें अगर आप देखेंगे, गरुड़ के मुख वाला दो अंगूठी थे, ये था उसमें। मैंने और मेरी बीवी ने पहन लिया और उसके बाद ये डॉलर भी मैंने पहनना शुरू कर दिया। और उसके बाद तो जैसे हमारी जिंदगी में पॉजिटिव एनर्जी भर गई थी। और उसी पैक में एक बहुत ही अच्छी चीज भी थी, और वो क्या था? वो था घोड़े की नाल। और उसे लेकर जहां हमारा घर बन रहा था, मैंने वहां उसे टांग दिया। और उसके बाद तो हमारी जिंदगी एकदम बदल गई, जैसे कोई चमत्कार हो गई हो। सब कुछ पहले जैसा हो गया। आप मानोगे नहीं जो मैं कहूंगा। हमारे घर के सामने से जो वाटर लाइन जा रही थी वो कहीं और से जा रही है, यही हमें बताया गया। जहां मेरी लोन रुक गई थी वहीं पर लोग हमें बुला बुला के लोन देने की कोशिश कर रहे थे। और हमारा घर का काम भी बहुत जल्दी शुरू हो गया। जिस तारीख को हमने सोचा था और उसी तारीख में ही हमने गृह प्रवेश किया। और अब हम दोनों अपने ही घर में रहते हैं और बहुत खुश हैं हम दोनों। और इसके पीछे का कारण क्या है आपको पता है? ये नजर सुरक्षा कवच ही है।
इस नजर सुरक्षा कवच में है गरुड़ के मुख वाली अंगूठी, बुरी नजर को दूर करने के लिए एक डॉलर और आपकी जिंदगी से बुरी शक्तियों को हटाने के लिए घोड़े की नाल। ये नजर सुरक्षा कवच अगर आपके घर में हो, पैसों की कोई कमी नहीं, बुरी नजर से दूर रहेंगे और हर कार्य में सफलता पाएंगे। तो अब और क्या सोचना, आज ही ऑर्डर करें नजर सुरक्षा कवच। इसे पाने के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉल करें।
ऐसी बुरी नजर अगर लग जाए, पैसे नहीं आते हैं, जो भी काम करो वो विफल हो जाते हैं। बहुत सारी समस्याएं, लड़ाई झगड़ा और जाने क्या क्या, मियाँ बीवी के बीच लड़ाइयां, परिवार में अशांति छा जाती है, एक्सीडेंट्स होते हैं और हॉस्पिटल का खर्च भी बहुत बढ़ जाता है। इन सब से निजात पाने के लिए है नजर सुरक्षा कवच।
इतनी शक्तियों से भरा ये कवच जादू टोना, झाड़ फूक, इन सब से आपको दूर रखेगा और आपको और आपके परिवार वालों को सुखी और खुश रखेगा। इसे पाने के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉल करें।
इस नजर सुरक्षा कवच की विशेषताएं क्या है ये अब मैं आपको बताने जा रहा हूं। हमारी नजर सुरक्षा कवच की ये विशेषताएं हैं कि पुराण, इतिहास और आत्मिक जगत में सबसे शक्तिशाली भगवान है महाविष्णु, क्योंकि वही है जो हमारी रक्षा करते हैं। इतनी शक्तिशाली महाविष्णु के जो वाहन है वो है गरुड़। गरुड़ की जब हम बात करते हैं तो शक्ति ही नहीं, गरुड़ पुराण, गरुड़ दृष्टि और ये सारी पुराण जो है गरुड़ के बारे में हमें बताती है, है कि नहीं? गरुड़ की दृष्टि में कौन अच्छा है और कौन बुरा है ये जानने की शक्ति बहुत ज्यादा है। इसीलिए तो जब मंदिर में कुंभ अभिषेक होता है तो बहुत दूर से ही गरुड़ मंदिरों के चक्कर लगाने लगते हैं, क्योंकि वहां एक अच्छी शक्ति है और उस शक्ति को गरुड़ ही है जो पहचान पाते हैं। इतनी शक्तिशाली गरुड़ की गरुड़ मुख वाली अंगूठी हमारी नजर सुरक्षा कवच की एक विशेष भाग है।
इस नजर सुरक्षा कवच में है गरुड़ के मुख वाली अंगूठी, बुरी नजर को दूर करने के लिए एक डॉलर और आपकी जिंदगी से बुरी शक्तियों को हटाने के लिए घोड़े की नाल। ये नजर सुरक्षा कवच अगर आपके घर में हो, पैसों की कोई कमी नहीं, बुरी नजर से दूर रहेंगे और हर कार्य में सफलता पाएंगे। तो अब और क्या सोचना, आज ही ऑर्डर करें नजर सुरक्षा कवच। इसे पाने के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉल करें।
ये है मेरी बेटी अंशिका। हमारी शादी होते ही दो तीन साल में ये हो गई थी और कुछ महीनों में ये चलने भी लग गई। हमें बहुत खुशी हुई। सब कहते थे, तुम्हारी बेटी तो बहुत लकी है और गुणवती भी है। कोई भी कुछ भी पूछे तो ये बहुत जल्दी जवाब देती थी। उतनी लकी थी बेटी। हमारे घर में सब अंशिका को बहुत प्यार करते हैं, पर पता नहीं क्या हुआ। हंसती खेलती मेरी बच्ची अचानक इसकी तबीयत खराब हो गई और कुछ दिनों में ही इसने बिस्तर पकड़ लिया। महालक्ष्मी की तरह थी ये। फिर पता नहीं क्या हुआ इसे, पता नहीं किसकी बुरी नज़र लगी मेरी बेटी पर। हॉस्पिटल और घर, बस यही चक्कर लगाते रहते थे हम। हमारी परिवार की शांति ही छिन गई। मुझे और मेरे पति को समझ ही नहीं आया कि क्या करें। फिर मैंने सोचा कि शायद इसे किसी की बुरी नज़र लग गई है।
तभी मेरी बहन ने नज़र सुरक्षा कवच के बारे में बताया। उस नज़र सुरक्षा कवच को मैंने तुरंत ही ऑर्डर कर दिया। वो जैसे ही हमारे घर आया, मेरी बेटी का चेहरा एकदम चाँद की तरह चमक उठा और हम बहुत खुश हुए। इस नज़र सुरक्षा कवच में गरुड़ मुख वाला दो अंगूठी भी है इसमें। मैं और मेरे पति इसे पहनते हैं और जो इसमें नज़र सुरक्षा डॉलर था वो हमने बेटी को पहनाया। इस डॉलर को पहनने के बाद पहले से बहुत ही साफ और बहुत अच्छे से बात करती है हमारी गुड़िया। और सिर्फ इतना ही नहीं, घोड़े की नाल भी थी उसमें। उसे घर के आगे लटकाया। मेरी बेटी के ऊपर जो नज़र थी और हमारे घर के ऊपर जो नज़र थी, उसे लगाने के बाद गायब ही हो गए। अब मेरी बेटी खूब सेहत के साथ और हँसी खुशी रहती है और इसकी वजह से हम भी बहुत खुश और शांति से रहते हैं। इन सब का कारण है ये नज़र सुरक्षा कवच।
इतना शक्तिशाली ये कवच गणपति के यज्ञ से ही बना है। महाविष्णु के वाहन गरुड़ की शक्ति के साथ आता है ये कवच और आपको बचाता है बुरी नजर और बुरी शक्तियों से। आपकी जिंदगी में लाता है खुशी और सुख। इस कवच को पाने के लिए स्क्रीन पर आए नंबर पर कॉल करें।
इस गरुड़ मुख वाली अंगूठी को जब आप पहनते हैं तो आपके साथ जो आपके दुश्मन हैं वो दूर हट जाते हैं और आपकी सफलता को दे जो बुरी नजर वाले आपके दोस्त, कहने के लिए आपके करीबी लोग हैं, वो अनायास ही दूर हो जाते हैं। और इतना ही नहीं, बुरी नजर, काला जादू, टोटके और इन सभी से ये जो नजर सुरक्षा कवच है वो आपकी रक्षा करता है।
इस बुरी नजर की वजह से अच्छा व्यापार अचानक ठप हो सकता है। अचानक ही आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ सकता है। जो भी काम आप करते हैं वो ठप हो जाता है और ऐसी कई सारी परेशानियां। और इन सभी का एक ही उपाय है हमारा नजर सुरक्षा कवच। इस नजर सुरक्षा कवच को ऑर्डर करें और अपने जीवन में खुशियां लाएं। मेरा नाम अरुणाचलम है। मैं बहुत सालों से ऑटो चला रहा हूँ। मेरे परिवार को ऑटो चलाकर ही संभालता आया हूँ। मेरी दो बेटियां हैं। ऑटो चलाकर जो पैसे कमाए हैं, अपनी बेटियों की खूब धूमधाम से शादी कराई है और शादी के लिए मैंने आसपास से थोड़ा उधार भी लिया था। सवारी भी अच्छी मिलती थी और काम भी बहुत अच्छा चल रहा था, पर पता नहीं अचानक से क्या हुआ, किसकी नजर लगी, मेरी सवारी खत्म हो गई। सबने ऑटो बुक करना शुरू कर दिया। मेरी तो सारी कमाई ही रुक गई और सिर्फ इतना ही नहीं, ऑटो भी बार बार खराब होने लग गया। जो थोड़े मोड़े पैसे कमा रहे थे वो भी ऑटो में ही लग जा रहे थे। जिन्होंने मुझे उधार दिया था वो भी परेशान करने लग गए थे। और तभी मुझे एक रेगुलर कस्टमर ने बताया कि ये सब बुरी नज़र के कारण हो सकता है।
उन्होंने कहा कि आप एक नज़र सुरक्षा कवच ले लो और उनके कहने के तुरंत बाद ही मैंने एक नज़र सुरक्षा कवच ले लिया। उस नज़र सुरक्षा कवच में एक गरुड़ के मुख वाली अंगूठी भी थी, उसे मैंने पहनना शुरू किया। एक डॉलर भी था उसमें, उसे भी पहनना शुरू किया और जो घोड़े की नाल थी उसे भी मैंने ऑटो में ही रख दिया। और जैसे ही ये नज़र सुरक्षा कवच मेरी ज़िंदगी में आया, मुझे बहुत सारी सवारी मिलने लगी और कमाई भी अच्छी होने लगी और मैं अपने परिवार को फिर से खुश रखने लगा। सारे कर्ज चुका दिए मैंने। अब मैं भी खुश हूँ और परिवार भी खुश है। और इन सभी का कारण है ये नज़र सुरक्षा कवच। इतनी शक्तियों से भरा ये कवच जादू टोना, झाड़ फूक, इन सबसे आपको दूर रखेगा और आपको और आपके परिवार वालों को सुखी और खुश रखेगा। इसे पाने के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉल करें।
और इतना ही नहीं, इस नजर सुरक्षा कवच में आपको एक डॉलर भी मिलता है और इसे पहनने के बाद आपके आसपास अच्छे इंसान और अच्छे लोग ही होंगे और बुरी नजर से भी ये आपको बचाता है। जब आपके आसपास के लोगों का विचार बहुत अच्छा होगा तभी तो आप आगे बढ़ पाएंगे और उन्हीं सोच को आपका अंतरात्मा अपनाता है और आपका अंतरात्मा ही आपका भगवान है। जब आप इस डॉलर को पहनना शुरू करते हैं तो कोई भी बुरी सोच आपके आसपास बिल्कुल नहीं भटकती। आपके आसपास सिर्फ अच्छी शक्तियां ही मौजूद होती हैं और वही शक्तियां वो बुरी नजर को और ईर्ष्या को दूर करके हमें सफल बनाती है और खुश रखती हैं।
इस नजर सुरक्षा कवच में है गरुड़ के मुख वाली अंगूठी, बुरी नजर को दूर करने के लिए एक डॉलर और आपकी जिंदगी से बुरी शक्तियों को हटाने के लिए घोड़े की नाल। ये नजर सुरक्षा कवच अगर आपके घर में हो, पैसों की कोई कमी नहीं, बुरी नजर से दूर रहेंगे और हर कार्य में सफलता पाएंगे। तो अब और क्या सोचना, आज ही ऑर्डर करें नजर सुरक्षा कवच। इसे पाने के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉल करें।
इस बेहद शक्तिशाली नजर सुरक्षा कवच में बहुत ही जरूरी, बहुत ही विशेष और बहुत ही शक्तिशाली और एक अद्भुत चीज है और वो है घोड़े की नाल। और नाल मतलब है लाभ। घोड़े के पांव में इस्तेमाल होने वाली ये नाल घोड़े को शक्ति प्रदान करने में ये मदद करता है। जिस तरीके से ये नाल घोड़े को आगे बढ़ने में मदद करती है और उसी तरह हमारी जिंदगी को आगे बढ़ाने के लिए ये हमें मदद करती है। इसको घर में या जहां आप काम करते हैं वहां लगाने से बुरी नजर, बुरी शक्तियां और जो भी आपसे ईर्ष्या करता है उन सभी को ये दूर रखती है और आपकी जिंदगी को सफल बनाती है।
इतना शक्तिशाली ये कवच गणपति के यज्ञ से ही बना है। महाविष्णु के वाहन गरुड़ की शक्ति के साथ आता है ये कवच और आपको बचाता है बुरी नजर और बुरी शक्तियों से। आपकी जिंदगी में लाता है खुशी और सुख। इस कवच को पाने के लिए स्क्रीन पर आए नंबर पर कॉल करें।
मेरा नाम राजेंद्र है। मेरी एक किराने की दुकान है और मेरी दुकान बहुत मशहूर है क्योंकि मैं बहुत अच्छा सामान बेचता हूं, इसलिए कस्टमर्स मेरी दुकान में आते हैं। व्यापार बहुत अच्छा चल रहा था, पर पता नहीं अचानक क्या हो गया, व्यापार ठप हो गया। पता नहीं क्या करता। इतने सारे पैसे लगाकर मैंने इतना सामान खरीदा था, मैं समझ नहीं पा रहा था क्या करूं। भगवान से मैंने प्रार्थना भी की, मैं पता नहीं क्या करता। भगवान को मैंने अपनी सारी दिक्कतें बताई और तभी मैंने सोचा कि किसी की नजर लग गई होगी।
और चाचा जी कैसे हैं?
हाँ हाँ सब ठीक है। आप कैसे हो?
मैं भी एकदम ठीक। ये दुकान तो एकदम भरी हुई है आपकी।
हाँ हाँ सभी कस्टमर्स को अच्छी चीजें दिखाकर खुश भी तो रखना है।
वो तो ठीक है।
और तभी मुझे पता चला कि नजर सुरक्षा कवच के बारे में, और उसे मैंने तुरंत ही ऑर्डर कर दिया। और उस कवच में जो है नजर कवच डॉलर भी था, और उसी डॉलर को मैंने पहनना शुरू कर दिया। गरुड़ के मुख वाला ये अंगूठी, और उसे भी मैंने पहनना शुरू कर दिया। घोड़े की नाल, उसे मैंने दुकान पर टांग दिया। जब से ये नजर सुरक्षा कवच मेरे दुकान में आया है, तब से मेरा व्यापार बहुत अच्छा चल रहा है। पुराने सारे कस्टमर्स भी वापस आ गए हैं। अब पैसों की कोई कमी नहीं है। मैं बहुत खुश हूं और मेरी खुशी का कारण है ये नजर सुरक्षा कवच।
इस नजर सुरक्षा कवच में है गरुड़ के मुख वाली अंगूठी, बुरी नजर को दूर करने के लिए एक डॉलर और आपकी जिंदगी से बुरी शक्तियों को हटाने के लिए घोड़े की नाल। ये नजर सुरक्षा कवच अगर आपके घर में हो, पैसों की कोई कमी नहीं, बुरी नजर से दूर रहेंगे और हर कार्य में सफलता पाएंगे। तो अब और क्या सोचना, आज ही ऑर्डर करें नजर सुरक्षा कवच। इसे पाने के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉल करें।
बुरी नजर बोलते ही हमारे ध्यान में जो आते हैं वो है सिद्धिदाता श्री गणेश, और यही कारण है कि हम गणेश जी की फोटो अपने घर में लगाते हैं। श्री गणेश की यज्ञ से ही बना है हमारा ये नजर सुरक्षा कवच। इस नजर सुरक्षा कवच के इस्तेमाल से आपका हर काम सफल होगा और आपको विजय ही विजय प्राप्त होगी और बाकियों की बुरी नजर आपको छू भी नहीं सकेगी। बुरी शक्तियों को दूर कर खुशहाल जिंदगी देता है ये नजर सुरक्षा कवच।
मेरा नाम मानिकम है। मैं सात सालों से ये मैकेनिक शॉप चला रहा हूँ। मेरे बहुत से रेगुलर कस्टमर्स भी हैं। कस्टमर्स यहाँ गाड़ी छोड़ जाते हैं क्योंकि उन्हें मेरा काम बहुत ही ज़्यादा पसंद है, चाहे कितना भी लेट हो, क्योंकि उन्हें इतना पसंद है मेरा काम। पता नहीं अचानक क्या हो गया, बिजनेस बहुत डल हो गया, रेगुलर कस्टमर्स भी आने बंद हो गए और तबीयत भी ख़राब रहने लगी। तबीयत इतनी ख़राब रहने लगी कि एक नट भी नहीं कसा जा रहा था। बहुत दिक्कत हुई, ऊपर से पैसे की तंगी भी, बहुत सारी दिक्कतें। किराया नहीं दे पा रहा था, घर पे पैसे नहीं दे पा रहा था, स्कूल फीस नहीं भर पा रहा था, बहुत परेशानी थी, समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। तभी मुझे मेरे एक दोस्त मिले और उनसे मैंने सारी बातें बताईं। उन्होंने कहा, घबराओ मत, ये बुरी नज़र के कारण हो सकता है। उन्होंने कहा, एक नज़र सुरक्षा कवच लो, और उन्होंने जैसा कहा मैंने वो नज़र सुरक्षा कवच लिया। उस नज़र सुरक्षा कवच में एक गरुड़ मुख की अंगूठी थी, एक नज़र सुरक्षा डॉलर भी था। उस अंगूठी को मैंने हाथ में पहना और डॉलर को भी पहन लिया। और ज़रूरी बात, उसमें घोड़े की नाल भी थी जो मैंने दुकान के बाहर लगा दी। उस नज़र सुरक्षा कवच की वजह से मेरे सारे रेगुलर कस्टमर्स वापस आ गए और मैं दिन रात काम करने लगा। मेरी सारी बीमारियां दूर हो गईं और मुझे पहले के जैसे ज्यादा कमाई होने लगी। मेरा बिजनेस तो बहुत ही अच्छा हो गया। ये सब नजर सुरक्षा कवच की वजह से हुआ। इतना शक्तिशाली ये कवच।
गणपति के यज्ञ से ही बना है। महाविष्णु के वाहन गरुड़ की शक्ति के साथ आता है ये कवच और आपको बचाता है बुरी नजर और बुरी शक्तियों से। आपकी जिंदगी में लाता है खुशी और सुख। इस कवच को पाने के लिए स्क्रीन पर आए नंबर पर कॉल करें।
हम सब अपनी घर की जरूरतें पूरी करते हैं। क्यों? मेहनत करके बीवी और बच्चों के लिए पैसे जमा करते हैं, गहने खरीदते हैं। जब वो उसे पहनती हैं तो सब पूछते हैं कि ये कहाँ से खरीदा, कितना सुंदर है ये, कितने का है ये, ये सब बातें पूछते हैं और इन बातों से बहुत गुस्सा आता है। और जैसे ही घर जाते हैं तो दिक्कतें ही दिक्कतें, और जो गहने खरीदे हैं और वो टिकते ही नहीं, उसे गिरवी रखना पड़ता है। इसके पीछे का कारण क्या है? हाँ बिल्कुल, बुरी नजर ही तो है, जिस कारण उस गहने को पहन ही नहीं पाते। जो इतनी मेहनत से खरीदी थी हम उसे इस्तेमाल ही नहीं कर पाए, तो फिर क्यों इतनी मेहनत करते हैं हम? और उसी का तोड़ है ये हमारा नजर सुरक्षा कवच।
मेरा नाम सिल्वी है। मेरे पति पिछले दस सालों से दुबई में काम करते हैं। वो एक सुपरवाइजर के पद पर हैं। हमारी फैमिली अगर बहुत खुश है अभी तो उसका कारण यही है कि वो वहाँ काम कर रहे हैं। मैंने भी थोड़े थोड़े पैसे जमा किए हैं और अपनी बेटी के लिए गहने खरीदे हैं। ऐसे ही हमारा परिवार बहुत खुशहाल से रह रहा था। एक दिन मेरे पति की एक रिश्तेदार हमारे घर आई हुई थी। उन्होंने हमारा हालचाल पूछा। मैंने भी सब कुछ ऐसे ही बता दिया। और सेल्वी कैसी हो? सब ठीक है, आप बताइए। हाँ हाँ सब ठीक है। तुम्हारे पति फोन करते हैं? हाँ हाँ करते हैं करते हैं। तुम्हें अच्छे से रखते हैं? हाँ रखते हैं। इस नेकलेस का तो डिजाइन बहुत अच्छा है। हाँ पिछले हफ्ते ही दिलाया उन्होंने। ओह ऐसी है बात। हाँ। उनके जाने के बाद ही तुरंत मेरे पति ने मुझे फ़ोन किया। जैसे ही मैंने पूछा क्या हुआ तो वो रोने लग गए, कह रहे बहुत दिक्कत हो रही है यहाँ। वो रोने लग गए और बस उसके तुरंत बाद ही वो काम छोड़कर यहाँ आ गए। हमारी लाइफ बहुत अच्छी जा रही थी। धीरे धीरे फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स शुरू हो गई। जो भी हमारे पास था सब चला गया। मेरी बेटी के लिए जो मैंने गहने बनवाए थे वो भी मुझे गिरवी रखने पड़ गए थे। जब मैंने सोचा कि हमारे साथ ऐसा भला क्यों हो रहा है, तब मुझे लगा कि ये शायद बुरी नज़र का असर है। जब मैंने सोचा कि इसके लिए क्या किया जाए, तभी मैंने टीवी पर नज़र सुरक्षा कवच का ऐड देखा। उसे जैसे ही देखा मेरे दिल में एक आशा जगी कि सब ठीक हो जाएगा। इस नज़र सुरक्षा कवच को तुरंत ही ऑर्डर किया मैंने। उसके साथ हमें दो गरुड़ मुख वाले अंगूठी भी मिले। उसे मैंने और मेरे पति ने पहनना शुरू किया। उसमें जो नज़र सुरक्षा डॉलर था वो भी पहना। उसमें एक घोड़े की नाल भी थी। उसे हमने घर के बाहर लगा दिया था। जब से ये नज़र सुरक्षा कवच आया है, हमारे ऊपर जो भी बुरी नज़र थी वो सब हट गई, ऐसा मुझे लगा। और मेरे पति को उस पुरानी कंपनी से फ़ोन भी आया। पहले की तरह अब वो वहाँ जॉब पर जाते हैं और कोई दिक्कत नहीं है। हम सब बहुत खुश हैं। हमने जो गिरवी रखे थे गहने वो भी वापस ले लिए। हम सब बहुत खुश हैं। और हम सबकी खुशी का कारण जो है वो है ये नज़र सुरक्षा कवच।
इस बुरी नजर की वजह से अच्छा व्यापार अचानक ठप हो सकता है। अचानक ही आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ सकता है। जो भी काम आप करते हैं वो ठप हो जाता है और ऐसी कई सारी परेशानियां। और इन सभी का एक ही उपाय है हमारा नजर सुरक्षा कवच। इस नजर सुरक्षा कवच को ऑर्डर करें और अपने जीवन में खुशियां लाएं।
समाज में जो हमारी प्रशंसा होती है वो हमारे परिवार के कारण ही तो होती है और हमारा सब कुछ परिवार ही तो है। समाज में अच्छा परिवार, बुरा परिवार दोनों ही होते हैं और आज की इस दुनिया में घर घर में झगड़े होते हैं, पैसों की कमी, जायदाद के लिए झगड़े, भाई बहन के झगड़े, सब लोग अकेले जी रहे हैं। ये सब लोग एक दिन अच्छे परिवार थे, सब एक साथ रहते थे, पर पता नहीं क्या हो जाता है कि पूरा परिवार बिखर जाता है और ऐसी बुरी नजर कौन चाहेगा, बताइए जरा।
अब बुरी नजर से क्या डरना? आज ही ऑर्डर करें ये नजर सुरक्षा कवच और अपनी दिक्कतों से बाहर निकलें।
मेरा नाम सुंदर पांड्यान है। एक प्राइवेट कंपनी में मैनेजर के पद पर काम कर रहा हूं। हमने बहुत मेहनत से आधे ग्राउंड में एक जमीन खरीदी है और उस जगह पर हमने बहुत ही सुंदर प्यारा घर बनाया है और यही हम दोनों की इच्छा थी, क्योंकि घर ही तो सब कुछ होता है ना। थोड़े थोड़े पैसे जमा करके लोन की अर्जी देकर कंस्ट्रक्शन को शुरू कर दिया था। सब कुछ सही चल रहा था, बेसमेंट वगैरह सब कुछ काम हो गया था समझ लीजिए। जहां हम अपना घर बना रहे थे वहां एक आदमी ने आकर हमसे पूछा कि इतनी तेजी से सारा काम चल रहा है, और मैंने भी उसे ऐसे ही बता दिया, घर का काम खत्म करना है और बहुत जल्दी ही हम यहां गृह प्रवेश करेंगे। तारीख भी पक्की हो गई थी। लेकिन मुझे यह समझ नहीं आया वो जिस ढंग से पूछ रहा था, यह तो बुरी नजर लगने वाली बात थी। जब से उसने ये सवाल पूछा था उसके एक आध दिन बाद से ही सारा काम रुक गया था। जब पता किया तो कॉरपोरेशन वालों ने बोला कि वाटर लाइन हमारे घर के सामने से जा रही है। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, किससे जाके बोलूं, किससे मैं मशवरा करूं और क्या करूं, मैं कुछ समझ नहीं पा रहा था। काम अच्छा भला चल रहा था, वो अचानक रुक गया और मेरा तो सीना फटने को हो रहा था और उसके ऊपर से हॉस्पिटल का खर्च, पता नहीं क्या करता मैं।
मेरे पति बहुत बीमार पड़ गए थे। हमारी फैमिली बहुत दुखी हो गई थी। पता नहीं क्या करते हम लोग। हमें समझ ही नहीं आया कि इनके साथ हो क्या रहा है, कुछ पता नहीं चल रहा था। पूरा परिवार एकदम टूट गया था।
जब हमें कोई दिक्कत हो तो हम क्या करते हैं, तो भगवान के पास ही हम प्रार्थना करते हैं। तो उसी तरह मैंने भी भगवान से प्रार्थना की और अपनी दिक्कतों को बताया और उस जगह मुझे देखकर वहां के पुजारी बोले, घर बनाना आसान थोड़े ही है, बुरी नजर का असर है, उन्होंने ये कहा। मुझे तभी पता चला कि उस दिन जिस आदमी ने मुझसे सारे सवाल पूछे थे कि कैसे सब कुछ इतनी जल्दी हो रहा है, उन्हीं की बुरी नजर लग गई होगी, ऐसा ही मैंने सोचा।
उसके बाद उस पुजारी ने मुझसे कहा कि सुनो, नजर सुरक्षा कवच तुम अपना लो, अगर तुम उसे खरीदोगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। उस पुजारी जी ने जब से ये बोला, हमने भी नजर सुरक्षा कवच को ऑर्डर किया। उसमें अगर आप देखेंगे, गरुड़ के मुख वाला दो अंगूठी थे, ये था उसमें। मैंने और मेरी बीवी ने पहन लिया और उसके बाद ये डॉलर भी मैंने पहनना शुरू कर दिया। और उसके बाद तो जैसे हमारी जिंदगी में पॉजिटिव एनर्जी भर गई थी। और उसी पैक में एक बहुत ही अच्छी चीज भी थी, और वो क्या था? वो था घोड़े की नाल। और उसे लेकर जहां हमारा घर बन रहा था, मैंने वहां उसे टांग दिया। और उसके बाद तो हमारी जिंदगी एकदम बदल गई, जैसे कोई चमत्कार हो गई हो। सब कुछ पहले जैसा हो गया। आप मानोगे नहीं जो मैं कहूंगा। हमारे घर के सामने से जो वाटर लाइन जा रही थी, वो कहीं और से जा रही है, यही हमें बताया गया। जहां मेरी लोन रुक गई थी, वहीं पर लोग हमें बुला बुला के लोन देने की कोशिश कर रहे थे। और हमारा घर का काम भी बहुत जल्दी शुरू हो गया। जिस तारीख को हमने सोचा था और उसी तारीख में ही हमने गृह प्रवेश किया। और अब हम दोनों अपने ही घर में रहते हैं और बहुत खुश हैं हम दोनों। और इसके पीछे का कारण क्या है आपको पता है? ये नजर सुरक्षा कवच ही है।
इस नजर सुरक्षा कवच की वजह से बहुत से परिवार आज बहुत खुश हैं। इन्हीं की तरह आपका व्यापार आगे बढ़ाने के लिए, कमाई ज्यादा करने के लिए और अपनी सेहत को अच्छा करने के लिए, बुरी नजर से बचने के लिए इस नजर सुरक्षा कवच को आज ही ऑर्डर करें।
आपने खुद ही देखा होगा, जिन्होंने यह सुरक्षा कवच अपनाया है वो कितने खुश हैं। वो खुशी आपको चाहिए तो आज ही इस नजर सुरक्षा कवच को ऑर्डर कीजिए।
इस नजर सुरक्षा कवच में है गरुड़ के मुख वाली अंगूठी, बुरी नजर को दूर करने के लिए एक डॉलर और आपकी जिंदगी से बुरी शक्तियों को हटाने के लिए घोड़े की नाल। ये नजर सुरक्षा कवच अगर आपके घर में हो, पैसों की कोई कमी नहीं, बुरी नजर से दूर रहेंगे और हर कार्य में सफलता पाएंगे। तो अब और क्या सोचना, आज ही ऑर्डर करें नजर सुरक्षा कवच। इसे पाने के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉल करें।